नमस्कार मित्रों, Desai Tuitions में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं 8th standard Maharashtra board new syllabus science का टेंथ चैप्टर, जिसका नाम है cell and cell organelles. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भरपूर शेयर कीजिए। कुछ डाउट्स हो तो नीचे कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं cell and cell organelles. देखिए, cell and cell organelles में हम सीखने वाले हैं आ, cell क्या होती है और cell के अंदर छोटे-छोटे ऑर्गेनेल्स कौन से होते हैं। ऑर्गेनेल्स यानी cell के ऑर्गन्स, डिफरेंट फंक्शनल करने वाले। Can you recall how many types of cells are found in living organisms? Living organisms में कितने टाइप के सेल्स uh, होते हैं? मुख्यतः दो टाइप के cell होते हैं। एक होता है प्रोकैरियोटिक cell, दूसरा होता है यूकैरियोटिक cell. आपको इस ये हो, हो चुका होगा पिछले स्टैंडर्ड्स में, आ, और आगे भी है, आगे के स्टैंडर्ड्स में। प्रोकैरियोटिक सेल्स यानी जो पुरातन यानी पहले जो निर्माण हुए थे cells during the course of evolution, वो उस उनमें क्लियर cell organelles डेवलप हुए नहीं होते। और यूकैरियोटिक सेल्स यानी जिनमें सारे cell organelles अच्छी तरह से डेवलप हुए होते हैं। और फिर दूसरे और भी टाइप से जैसे प्लांट cell और एनिमल cell, ठीक है। Which instrument had you use to observe cell? Cells को ऑब्जर्व करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है? तो कंपाउंड माइक्रोस्कोप यूज किया जाता है। कंपाउंड माइक्रोस्कोप की मदद से हम cell को देख सकते हैं। Last year we studied that cell is the structural and functional unit of living organisms. किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म में, most of the living organisms में cell जो है वो बेसिक यूनिट होता है। जैसे किसी भी मैटर में, किस, किसी भी सब्सटेंस में atom is the basic unit, वैसे ही किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म में बेसिक यूनिट होता है स्ट्रक्चरल और फंक्शनल, यानी काम करने का सबसे बेसिक और स्ट्रक्चरली सबसे बेसिक यूनिट जो होता है वो होता है cell. According to the functions, cells of different sizes and structures are found in different organs. अलग-अलग ऑर्गन्स में उनके कामों के अनुसार, उनके फंक्शंस के अनुसार अलग-अलग साइज के, अलग-अलग स्ट्रक्चर वाले सेल्स प्रेजेंट होते हैं। स्ट्रक्चर ऑफ द cell, देखिए cell का स्ट्रक्चर देखते हैं हम यहाँ पर। Observe the following figures, write the names and complete the chart. यहाँ पर आप पेंसिल से लिख सकते हैं, मैं एक एक नाम बताता हूँ। देखिए ये है देखिए ये जो है वो है पिनोसाइटिक वेसिकल है। पिनोसाइटिक वेसिकल का स्पेलिंग मैं आपको बताता हूँ, P I N O C Y T I C, pinocytic vesicle, V E S I C L E, pinocytic vesicle. यानी देखिए दो फंक्शंस होते हैं, आपको डिटेल तो नहीं है, फैगोसाइटोसिस और पिनोसाइटोसिस। तो लिक्विड मैटर को जब अंदर लेते हैं तब उसे पिनोसाइटोसिस कहते हैं, सॉलिड को जब अंदर लेते हैं एज ए फूड तो उसे फैगोसाइटोसिस कहते हैं। तो लिक्विड पार्टिकल को अंदर लेने के लिए एक ऐसा वेसिकल यानी हॉलो पार्ट होता है, उसे कहते हैं पिनोसाइटिक वेसिकल। फिर देखिए ये है माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रियन, प्लूरल है माइटोकॉन्ड्रिया, सिंगुलर है माइटोकॉन्ड्रियन। इसके बारे में डिटेल्स आगे आने ही वाले हैं। तो स्पेलिंग है M I T O C H O N D R I O N, ठीक है। आ, ये है nucleolus, N U C L E U, sorry N U C L E O U O L U S. ये है nucleus, N U C L E U S. फिर ये है सेल मेम्ब्रेन या उसे प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कहते हैं, C double E L M E M B R A N E, membrane या plasma membrane, P L A S M A. फिर नेक्स्ट है ये वेसिकल है, V E S I C L E. फिर देखिए, हाँ इसके तो हो गए। अभी देखिए ये जो है वो है endoplasmic reticulum, endo E N D O plasmic P L A S M I C, ये एक ही शब्द है endoplasmic reticulum, R E T I C U L U M, ठीक है। आ, फिर ये है chloroplast, chloroplast C H R L O R O P L A S T. फिर ये है वैक्यूअल, ये V A C U O L E, ठीक है। ये है Golgi complex, G O L G I C O M P L E X. ये है cytoplasm, C Y T O P L A S M, ठीक है। आ, फिर है न्यूक्ली, ये है न्यूक्लियोलस, ठीक है। फिर ये जो है वो है सेल वॉल है, ये ग्रीन कलर की डार्क, ठीक है। और ये माइटोकॉन्ड्रिया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये है प्लांट सेल और ये है एनिमल सेल। प्लांट सेल में सेल वॉल होती है, एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं होती। देखिए आगे बढ़ते हैं।
Component animal cell plant cell में यहाँ पर एक cell ऑर्गेनेल के नाम दिए हैं और कौन सा एनिमल cell में होता है, कौन सा एनिमल प्लांट cell में होता है या नहीं होता, ये हमें लिखना है। cell मेम्ब्रेन जो है वो एनिमल cell में भी होता है और प्लांट cell में भी होता है, दोनों में होता है। cell वॉल जो है वो एनिमल cell में एब्सेंट होता है, नहीं होता, और प्लांट cell में प्रेजेंट होता है। लाइसोसोम्स जो होते हैं, लाइसोसोम्स ये एनिमल cell में प्रेजेंट होते हैं और प्लांट cell में एब्सेंट होते हैं। प्लास्टिड्स जो होते हैं वो एनिमल cell में एब्सेंट होते हैं, नहीं होते, और प्लांट cell में प्रेजेंट होते हैं। फिर आ, कौन सा ऐसा ऑर्गेनेल है जो एनिमल cell और प्लांट cell दोनों में होते हैं? आ, हम कह सकते हैं यहाँ पर नहीं है वो, वो है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, दोनों में होता है। आ, फिर है वैक्यूअल, वो है प्लांट cell में भी प्रेजेंट होता है, एनिमल cell में भी प्रेजेंट होता है। एनिमल cell में छोटे होते हैं, प्लांट cell में बड़े होते हैं वैक्यूल्स। गोल्जी कॉम्प्लेक्स जो है दोनों में प्रेजेंट होते हैं और माइटोकॉन्ड्रिया भी दोनों में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। We must study each and every part of the cell to understand the processes occurring within the cell. देखिए कंपोनेंट्स ऑफ अ cell, अभी कौन से पार्ट्स है cell के वो देखते हैं। फर्स्ट है cell wall. It is found around cells of algae, fungi and plants. देखिए cell वॉल जो है वो अल्गी में होते हैं, आ, फिर फंग, फंगी में होते हैं, हमने देखा है पिछले चैप्टर्स में, और प्लांट cell में होते हैं। Animal cells lack cell wall, animal cells में cell वॉल नहीं होती। Cell wall is an elastic and strong coat around cell membrane. Cell membrane के बाहर एक कवच होता है, एक मोटा कवच होता है जो इलास्टिक होता है, थोड़ा बहुत शेप चेंज करता है लिमिटेड मात्रा में, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन लिमिटेड मात्रा में, उसे एक स्ट्रॉन्ग कवच होता है to for protection. It is mainly composed of carbohydrates like cellulose and pectin. मुख्यतः वो सेल्यूलोज, सेल्यूलोज से और पेक्टिन से, ये कार्बोहाइड्रेट है, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से बने हुए कंपाउंड्स होते हैं सेल्यूलोज और pectin. Afterwards polymers like lignin, suberin, cutin are added in cell wall as per need. देखिए बाद में जो पुराने सेल्स होते हैं, बहुत ओल्ड सेल्स, वो क्या करते हैं, उनमें और ज़्यादा cell वॉल थिक होते जाती है, उनमें ये लिग्निन, स्यूबेरिन, क्यूटिन ये मटेरियल्स ऐड कर करके वो मजबूत और थिक वॉल्ड होते जाते हैं, ठीक है। पॉलीमर्स होते हैं, पॉलीमर्स के बारे में आपको पता चलेगा। पॉलीमर्स यानी लंबे लंबे चेन लाइक मॉलिक्यूल्स होते हैं।
Cutin are added in the cell wall as per need. Functions of cell wall are to support and to protect the cell by preventing entry of excess water in the cell. Cell wall का मुख्य फंक्शन ये है कि cell, प्लांट cell को सपोर्ट करना, बाहर से सपोर्ट करना और उसका प्रोटेक्शन करना। एक तो मैकेनिकल प्रोटेक्शन, मैकेनिकल सपोर्ट भी है, और बाकी दूसरा जो है बाहर पानी अगर ज़्यादा है तो ज़रूरत से ज़्यादा पानी अंदर ना आ पाए, उसे कंट्रोल करने के लिए भी ये किया जाता है। नेक्स्ट है प्लाज्मा मेम्ब्रेन और cell membrane. It is a thin, fragile, elastic covering that separates the cell components from outer environment. देखिए, जैसे हमारे बॉडी पर स्किन होती है ना, वैसे ही cell पर, एनिमल cell पर मुख्यतः ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है जो cell के भीतर cell के ऑर्गेनल्स को, साइटोप्लाज्म को एक साथ इकट्ठा रखता है। ठीक है, वो एक थिन होता है, पतला होता है, फ्रैजाइल यानी नाजुक होता है और इलास्टिक होता है, जो शेप चेंज कर सकता है कुछ हद तक। तो वो cell के कंपोनेंट्स जो है, cell के ऑर्गेनल्स भीतर के, उन्हें सेपरेट रखता है बाहर के इससे। अगर हमें स्किन ना होती तो क्या होता, ब्लड हमारा सारा फ्लो हो जाता बाहर वगैरह हमारे ऐसे। Structure of plasma membrane. Protein molecules are embedded in two layers of phospholipids. देखिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर यहाँ पर दिया है। देखिए स्ट्रक्चर ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैसा होता है, lipid bilayer, lipid bilayer कहते हैं उसे। लिपिड यानी क्या होता है, फैट, फैट होते हैं, ऑयल जो होता है वैसे ही होता है वो फैट। फैट के मॉलिक्यूल्स का दो लेयर्स होते हैं, बाय लेयर यानी बाय यानी टू। तो देखिए यहाँ पर दो लेयर्स दिख रहे हैं, ये ऊपर वाला लेयर, ये नीचे वाला लेयर। देखिए यहाँ पर क्लियर दिख रहा है, ये ऊपर वाला लेयर येलो और ये नीचे वाला येलो लेयर, तो उसे कहते हैं लिपिड बाय लेयर। और उसमें प्रोटीन्स के मॉलिक्यूल, ये ग्रीन कलर के जो है वो है प्रोटीन्स के मॉलिक्यूल एम्बेडेड होते हैं, उसमें घुसे हुए होते हैं। देखिए ये ऐसे, ठीक है। Plasma membrane is said to be a selectively permeable membrane as it allows some substances to enter the cell while prevents other substances. Plasma membrane को क्या कहा जाता है, सिलेक्टिवली परमिएबल, यानी वो जो है कुछ सिलेक्टेड चीजों को ही अंदर बाहर, cell से अंदर, cell के अंदर या cell से बाहर परमिट करता है, अलाउ करता है। सिलेक्टिवली परमिएबल यानी सिलेक्टेड आइटम्स को ही परमिट करना, आ, बाहर से अंदर आने के लिए या अंदर से बाहर आने के लिए। जैसे टोल नाके होते हैं जहाँ पर कई बार पुलिस चेक करते हैं वगैरह, वैसे ये cell मेम्ब्रेन जो होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, जो आवश्यक चीजें हैं उनको अंदर भेजता है, अलाउ करता है, और जो वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं वो उनको बाहर भेजता है। ठीक है, सिलेक्टिवली परमिएबल।
While prevents other substances, और बाकियों को रोक के रखता है बाहर। Uh, due to this property, useful molecules of water, salt and oxygen enter the cell and CO2 exits the cell. इसके कारण जो, जो काम वाले मॉलिक्यूल्स होते हैं जैसे पानी, वाटर हो या सॉल्ट हो या ऑक्सीजन हो, ये मॉलिक्यूल cell के भीतर एंट्री मिलती है उन्हें, इनके द्वारा इनमें गेट्स होते हैं, और CO2 जो होता है, होता है कार्बन डाइऑक्साइड वेस्ट गैस, वो बाहर भेजा जाता है। If any changes occur outside the cell, the cellular environment does not change due to plasma membrane. अगर बाहर का वातावरण देखिए टेम्परेचर हो या प्रेशर हो, ठीक है, कॉन्सेंट्रेशन हो, जो भी हो, वो बाहर तो बदलते रहता है cell के, लेकिन cell मेम्ब्रेन के कारण, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के कारण cell के भीतर का एनवायरनमेंट चेंज नहीं होता, वो स्थिर रहता है, constant. This condition is called homeostasis. ये इस, इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? होम्योस्टैसिस कहते हैं। होम्योस्टैसिस यानी क्या? बाहरी एनवायरनमेंट भले बदल, बदलता जाए, लेकिन आ, उसके अनुसार भीतर का एनवायरनमेंट स्थिर रखना, उसे कहते हैं homeostasis. Can you tell how do substances travel in the cell? देख आगे तो आने वाला ही है, और जो ट्रैवल करते हैं सेल्स में से सब्सटेंसेस, दो प्रोसेस से करते हैं मुख्यतः, डिफ्यूजन और ऑस्मोसिस। वो क्या होता है आगे आने वाला है, देखें यहाँ पर। हाँ, activities that consume cellular energy. देखिए सेल्यूलर एनर्जी कंज्यूम करके, यानी देखिए कुछ मॉलिक्यूल्स को एंट्री देने के लिए या एग्जिट देने के लिए, बाहर निकालने के लिए या अंदर लेने के लिए cell को कुछ एनर्जी खर्च करनी पड़ती है, एनर्जी लगानी पड़ती है, अपने आप नहीं होता वो, उसे एनर्जी लगा कर करना पड़ता है। तो उनको क्या कहते हैं, जिनको ऐसे एक्टिविटीज जिनको एनर्जी लगती है, एक है एंडोसाइटोसिस, उसमें है टू गल्प और engulf food and other substances from outer environment. देखिए बाहर से अंदर को फूड सब्सटेंसेस को भेजना, फूड पार्टिकल्स को बाहर से अंदर एंगल्फ करना यानी निगलना, ठीक है, उसे कहते हैं एंडोसाइटोसिस। ये एक प्रोसेस करने के लिए cell को एनर्जी लगानी पड़ती है, ऐसे अपने आप नहीं होता वो। हाँ, फिर है exocytosis, to excrete waste materials out of cell. Cell के भीतर जो वेस्ट मटेरियल्स बने हैं उन्हें बाहर डालने के लिए, बाहर भेजने के लिए भी cell को एनर्जी खर्च करनी पड़ती है, ठीक है। देखिए यहाँ स्ट्रक्चर ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ये है लिपिड बायलेयर, येलो कलर के मॉलिक्यूल्स, लिपिड मॉलिक्यूल्स का दो लेयर, डबल लेयर है ये, ठीक है। उसमें ये प्रोटीन के मॉलिक्यूल्स एम्बेडेड है, डूबे हुए हैं उसमें, ठीक है। ये है लिपिड बायलेयर और ये है कार्बोहाइड्रेट के चेन्स, कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल्स के यहाँ पर उनकी लंबे लंबे चेन्स उनको अटैच हुए होते हैं, ठीक है।
देखिए, process those don't consume cellular energy. देखिए अभी जो देखे हमने एंडोसाइटोसिस और एक्सोसाइटोसिस, वो प्रोसेसेस करने के लिए cell को एनर्जी खर्च करनी पड़ती है, लेकिन ये जो प्रोसेसेस है नीचे दिए गए डिफ्यूजन और ऑस्मोसिस, उन्हें cell को कोई एनर्जी खर्च करनी नहीं पड़ती। फर्स्ट है डिफ्यूजन, एंट्री और exit of small molecules like O2, CO2। देखिए छोटे-छोटे जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, ये जो फूड मॉलिक्यूल्स होते हैं, प्रोटीन वगैरह होते हैं, वो काफ़ी बड़े मॉलिक्यूल्स होते हैं, तो उन्हें अंदर लाने के लिए, बाहर ला, भेजने के लिए बहुत एनर्जी खर्च करनी पड़ती है। लेकिन ये ऑक्सीजन, CO2 तो बहुत छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं, तो उनको कुछ खास ज़रूरत नहीं होती है एनर्जी खर्च करने की। तो ऑक्सीजन और CO2 के मॉलिक्यूल्स के एंट्री और एग्जिट करने के लिए जो प्रोसेस यूज़ की जाती है उसे कहा जाता है डिफ्यूजन। और ऑस्मोसिस किसे कहते हैं? The travelling of water from a part with more water to a part with less water through a selectively permeable membrane is osmosis. ये है ऑस्मोसिस की डेफिनेशन। यानी क्या, देखिए अगर समझिए cell के भीतर बहुत ज़्यादा पानी हो चुका है, भर चुका है, और cell के बाहर कम पानी है, तो क्या होगा, cell का अंदर का पानी बाहर अपने आप ड्रेन होने लगेगा, बाहर जाने लगेगा। ये अपने आप होता है, ठीक है। ये सिलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन से होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन से। या समझ लीजिए cell के बाहर बहुत ज़्यादा पानी हो चुका है और cell के भीतर बहुत कम पानी है, तो क्या होगा, cell के बाहर से cell के अंदर पानी आने लगेगा। इसे कहते हैं ऑस्मोसिस, ठीक है। क्या है, the travelling of water from a part with more, more water to a part with less water. जहां पर ज्यादा पानी है वहां से जहां पर कम पानी है वहां पर पानी ट्रैवल कर रहा है through a selectively permeable membrane is called osmosis. It is a physical process with three possibilities. इसमें uh, तीन पॉसिबिलिटीज पॉसिबल है। देखिए uh, ये ऑस्मोसिस इन प्लांट सेल्स ऐसा होता है, uh, ये है H2O बाहर जा रहा है, आ, फिर यहाँ पर है वाटर बाहर भी जा रहा है, अंदर भी आ रहा है, आ, फिर है आ, ये है वाटर अंदर आ रहा है ज़्यादा, आ, फिर है osmosis in animal cells, hypertonic, isotonic, hypotonic. देखिए इसका एक एग्जांपल दिया है और उसके बाद आगे एक्सप्लेनेशन भी दिया है, मैं आपको बताता हूँ। Keep four five raisins in water and observe after an hour. देखिए किशमिश जो होते हैं, किशमिश वो क्या करने हैं, आपको कहा गया है कि पानी में भिगो कर रखने हैं थोड़ी देर के लिए, एक घंटे के लिए।
और ऑब्जर्व करने हैं क्या होता है। Afterwards keep the same raisins in sugar solution and observe after an hour. देखिए क्या करना है, पहले तो जो किशमिश होते हैं वो पानी में भिगो कर रखने हैं एक घंटे के लिए। एक घंटे के बाद जब आप देखेंगे तो वो आप देख, देखेंगे वो कि वो फूले हुए होंगे, उसमें पूरा पानी भर चुका होगा, वो पूरे भर गए होंगे। जैसे अंगूर से बनते हैं ना किशमिश, तो वो अंगूर जैसे बने हुए होंगे, फूले हुए। तो वो जो फूले हुए हैं वो फिर से क्या करना है, इन शुगर सॉल्यूशन डालना है। वो जो फूले हुए वाटर जिनमें जिन्होंने एब्सॉर्ब किया है किस रेजिन्स ने, वो शुगर सॉल्यूशन में यानी शक्कर मिश्रित पानी में मिक्स करना, डालने हैं, भिगोने हैं और एक घंटे के लिए रखने हैं। फिर क्या होता है वो देखना है। Note down the observations and discuss in the classroom. तो शुगर सॉल्यूशन में जब डालेंगे और जब बाहर निकालेंगे तब वो पहले जैसे सिकुड़ जाएँगे, पहले जैसे उनमें उनके अंदर का पानी बाहर चला जाएगा। और अगर पानी में भिगो भिगोगे तो वो भीग भर जाएँगे पूरे पानी से। सेकंड क्वेश्चन है, wooden doors fit very tightly in rainy season, why does does it happen. देखिए आपने अनुभव किया होगा जब आ, बारिश का मौसम होता है तब कई बार हमारे आ, रूम के दरवाजे जो होते हैं अगर लकड़ी के बने हुए हैं वो तो वो काफ़ी टाइटली बैठते हैं और इजीली उन्हें आ, खोलना या बंद करना नहीं काफ़ी कठिन जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आ, लकड़ी के बने हुए जो डोर्स होते हैं उनमें लकड़ी में से लकड़ी तो सेल से बनी हुई होते हैं, वो प्लांट सेल से, ऑल्दो दे आर डेड, लेकिन उनमें होता है। तो वो सेल्स जो होते हैं हवा में जो ह्यूमिडिटी मॉइस्चर बढ़ जाता है वो एब्सॉर्ब कर लेती है और उसके कारण वो फूल जाते हैं, डोर पूरा फूल जाता है, उसके कारण वो फिट नहीं बैठता, पूरा टाइट बैठता है। देखिए ए है isotonic solution, medium outside and inside the cell has same proportion of water, water doesn't go in और आउट। देखिए आ, ये है आइसोटोनिक कंडीशन, यानी मीडियम पानी है बाहर, बहुत ज्यादा भी नहीं है, बहुत कम भी नहीं है, बाहर भी मीडियम है और अन से ये है आरबीसीज है, रेड ब्लड सेल्स, हमारे ब्लड में जो सेल्स होते हैं रेड कलर। ये देखिए सेल के भीतर थोड़े थोड़े थोड़ा सा पानी है मीडियम, और बाहर यहाँ पर भी मीडियम पानी है। तो क्या होगा, ना अंदर आएगा ना बाहर जाएगा, यानी फिर होता रहेगा लेकिन इतना भी नहीं। तो सेल जो है जैसी कंडीशन में है वैसी ही रहेगी, ना फूलेगी ना सिकुड़ जाएगी। नेक्स्ट है hypotonic solution. The cell has less water than outside medium, so water enters the cell. देखिए हाइपो, हाइपोटोनिक यानी देखिए cell के भीतर ज्यादा पानी है, सॉरी, cell के भीतर कम पानी है बाहर के कंपैरिजन में, तो क्या होने लगता है, water enters the cell, cell के भीतर पानी घुसना शुरू हो जाता है। This is called endo osmosis. Endo यानी अंदर आना, ऑस्मोसिस। तो जब cell के अंदर कम पानी होता है तो बाहर से पानी अंदर घुसने लगेगा। आपको पता है अगर आपको बा, बा, बाढ़ अगर आती है, जब आप आपके घर में आँगन होगा तो आप कई बार आँगन धोते होंगे हर रोज, तो घर, घर के अंदर से बाहर पानी चला जाता है क्योंकि बाहर कम होता है अंदर ज्यादा होता है। लेकिन जब बारिश होती है कई बार तो बाहर जब बाढ़ आती है तब बाहर से पानी अंदर घुसने लगता है। तो जहाँ पर कम होता है पानी वहाँ पर चला जाता है, ज्यादा से कम ट्रैवल करता है। अ, अगर cell के अंदर पानी कम है बाहर के मुकाबले में तो cell के अंदर पानी घुसना शुरू हो जाएगा, इसे कहते हैं endoosmosis. Example, if raisins are kept in water after some time they swell and become turgid. अगर आपने किशमिश पानी में भिगो के रखे हैं तो कुछ समय बाद वो फूल जाएँगे और टर्जिड यानी टाइट हो जाएँगे, ठीक है, उनकी स्किन टाइट हो जाएगी। आ, फिर है hypertonic solution. See, uh, the cell has more water than outside medium, so water comes out of cell. देखिए cell के अंदर बहुत ज्यादा पानी है और वो, आ, cell के बा-, बाहर कम पानी है, तो क्या होगा, cell के अंदर से बाहर पानी फ्लो होना शुरू हो जाएगा, उसके कारण cell ऐसे सिकुड़ जाएगी। अगर, आ, उल्टी कंडीशन है तो ऐसे फूल जाएगी बहुत ज्यादा, मीडियम है तो मीडियम रहेगी, फूलेगी भी नहीं और कई बार फट भी सकती है cell, देखिए ऐसा, और यहाँ पर सिकुड़ जाएगी, आखड़ून चालली है cell, उसके रिंकल्स आ रहे। तो, आ, example, if fruit pieces are kept in thick saturated sugar solution, the water from fruit pieces enter the sugar solution. अगर आप फल के, फलों के टुकड़े अगर, आ, शुगर के चाशनी में, साखरेच्या पाकात जर बुडवून ठेवले, जैसे हम साखर आंबा करते हैं ना, मुरब्बा, तो कुछ दिनों बाद वो जो टुकड़े होते हैं कैरी के वो सिकुड़ जाते हैं, अगर आपने देखा होगा तो ऐसा होता है क्योंकि फलों के टुकड़ों में से पानी चला जाता है वो, आ, शुगर के सैचुरेटेड सॉल्यूशन में, ठीक है। So the fruit pieces shrink after a while, shrink हो जाते हैं यानी सिकुड़ जाते हैं, आखड़तात।
Uh, if plant cell or animal cell is kept in hypertonic solution, water comes out of cell by the process of exosmosis and there is contraction of cytoplasm. अगर देखिए हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में cell को रखा है, यानी बाहर कम पानी है और अंदर ज़्यादा पानी है, तो cell के अंदर से पानी बाहर फ्लो होना शुरू हो जाएगा बाहर की तरफ। इसे कहते हैं एक्सोस्मोसिस। एक्सो यानी बाहर जाना, एक्सोस्मोसिस। तो उसके कारण साइटोप्लाज्म कम हो जाएगा अमाउंट और कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगी cell. This process is called plasmolysis, इसको कहते हैं प्लाज्मोलिसिस। थर्ड है cytoplasm. Can you recall, have you seen the fully turgid rectangular cells of onion peelings? देखिए ओनियन पीलिंग्स यानी जो प्याज के छिलके होते हैं, उसके उसके छिलके पूरा पतला मेम्ब्रेन जो होता है वो निकाल कर माइक्रोस्कोप के नीचे देखेंगे तो ऐसे सेल्स दिखाई देते हैं। टर्जिड यानी टाइट भरे हुए rectangular cells. Cytoplasm is the fluid between plasma membrane and nucleus. देखिए साइटोप्लाज्म यानी देखिए ये है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये cell वॉल है एक्चुअली, लेकिन उसके अंदर फॉरेन ये है प्लाज्मा मेम्ब्रेन और ये है न्यूक्लियस। तो न्यूक्लियस और साइटोप्ला cell मेम्ब्रेन के बीच में ये पूरा फ्लूइड भरा हुआ होता है। फ्लूइड यानी क्या? फ्लो होने वाला सब्सटेंस, वो लिक्विड होता है। द फ्लूइड दो तरह के होते हैं, एक तो गैस या लिक्विड। तो गैस भी फ्लो करते हैं और लिक्विड भी फ्लो करते हैं, लेकिन ये जो फ्लूइड है वो लिक्विड फॉर्म में होता है, तो उसे कहते हैं cytoplasm. It is a moving sticky substance. ये स्टिकी सब्सटेंस होता है और मूव होते रहता है, जैसे हमारे ब्लड में, बॉडी में ब्लड मूव होता है ना, सर्कुलेट, वैसे। Many cell organelles are suspended in cytoplasm. कई सारे छोटे छोटे cell ऑर्गेनेल्स जैसे न्यूक्लियस हो, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो, ग्लास गोल्गी कॉम्प्लेक्स हो वगैरह, ये साइटोप्लाज्म में तैरते रहते हैं। Cytoplasm is the medium for cellular chemical reactions. Cytoplasm plasm में कई सारे सेल्यूलर केमिकल रिएक्शंस होते हैं, जैसे रेस्पिरेशन हो, फूड वगैरह वगैरह, डाइजेशन हो, मेटा क्या कहते हैं, मेटाबॉलिज्म हो वगैरह। The part of cell cytoplasm other than organelles is the cytosol. देखिए साइटोप्लाज्म का वो हिस्सा अगर हम इमेजिन कीजिए, देखिए साइटोप्लाज्म में पूरा क्या क्या इंक्लूड होता है। देखिए साइटोप्लाज्म में साइटोसोल प्लस cell ऑर्गेनेल्स आते हैं, यानी इसको अगर cell ऑर्गेनेल्स को रिमूव कर दे, ये सारे cell ऑर्गेनेल्स को निकाल दे, तो बाद में जो लिक्विड पार्ट बचेगा उसे कहते हैं साइटोसोल। ये ये जो है सिर्फ उसे कहते हैं साइटोसोल। लेकिन साइटोसोल में जब cell organelles भी हम पकड़ते हैं, उन्हें जब पकड़ते हैं तब उसे कहते हैं साइटोप्लाज्म। यानी साइटोप्लाज्म में cell organelles की भी इंक्लूड होते हैं, ठीक है। अगर cell organelles को एक्सक्लूड किया जाए तो क्या होता है, वो साइटोसोल होता है। देखिए, cyto, uh, cytoplasm is the medium for cellular chemical reactions. The part of cytoplasm other than organelles is the cytosol. Cytosol, uh, cytosol stores vital substances like amino acids, glucose, vitamins, etc. देखिए साइटोसोल में महत्वपूर्ण केमिकल्स, केमिकल जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो स्टोर किए जाते हैं, जैसे फूड मॉलिक्यूल्स, जैसे ग्लूकोज हो, विटामिन्स हो, फिर अमीनो एसिड्स वगैरह स्टोर किए जाते हैं। Uh, in animal cells, cytoplasm is more granular and dense, while, while in plant cells it is thin and mostly pushed to the periphery due to a larger central vacuole. देखिए क्या कहा है, एनिमल cell में जो साइटोसोल होता है वो ग्रैन्युलर होता है, यानी आपने आ, सूजी की खीर खाई होगी कभी, रव्याची खीर जर कधी खाल्ली असेल किंवा तो वो ग्रैन्युलर होती है, उसमें ग्रैन्यूल्स होते हैं ऐसे। या फिर गेहूँ की खीर खाई होगी कभी, तो उस, जो एनिमल cell होता है उसका साइटोसोल ग्रैन्युलर होता है, उसमें काफी ग्रेन्स होते हैं। लेकिन ये प्लांट cell का जो साइटोसोल होता है वो क्लियर होता है, जेली लाइक, उसमें कुछ ग्रैन्यूल्स नहीं होते। और एनिम, एनिमल cell में ज़्यादा मात्रा में साइटोसोल होता है कंपेयर टू प्लांट cell, और प्लांट cell में जो साइटोसोल होता है वो मोस्टली पेरिफेरी यानी किनारे को चला जाता है, जो cell वॉल की तरफ चला जाता है, क्योंकि उसके भीतर उसके सेंटर में बहुत बड़ी वैक्यूल होती है। प्लांट cell में वैक्यूल बड़ी होती है, एनिमल cell में वैक्यूल छोटी होती है। तो बहुत बड़ी सेंट्रल वैक्यूल होने के कारण जो साइटोसोल होता है प्लांट cell में वो किनारे की तरफ हटा हुआ होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, cell organelles, अभी एक एक cell ऑर्गेनेल देखते हैं। An organelle is a specialized subunit having specific function within the cell. Cell organelle की डेफिनेशन है ये, यानी ऑर्गेनेल क्या, जैसे हमारे बॉडी में अलग अलग ऑर्गन्स होते हैं ना, जैसे हार्ट हो गया, किडनी हो गई, ब्रेन हो गया, वैसे से हमारे अलग अलग बॉडी के फंक्शंस का काम करने के लिए वो ऑर्गन्स होते हैं। वैसे ही cell के भीतर अलग अलग फंक्शंस काम करने के लिए अलग अलग छोटे छोटे ऑर्गेनेल्स होते हैं। तो organelle, an organelle is a specialized subunit having specific function within the cell. They are organs of the cell. हाँ, उन्हें ये वो cell के ऑर्गन होते हैं। Each organelle has its own lipoprotein membrane. Lipoprotein membrane यानी लाइपोप्रोटीन से बना हुआ, वो प्रोटीन और लिपिड से बना हुआ एक मेम्ब्रेन होता है, ठीक है। उसका एक हर एक cell ऑर्गेनेल को अपना एक मेम्ब्रेन होता है, अपनी एक अलग कवरिंग होती है। Except nucleus and chloroplast, all other organelles can be seen only with electron microscope. देखिए जो न्यूक्लियस है और क्लोरोप्लास्ट है वो काफी बड़े cell ऑर्गेनेल्स होते हैं, वो तो कंपाउंड माइक्रोस्कोप के भीतर भी दिखाई देते हैं। कंपाउंड माइक्रोस्कोप की मैग्नीफाइंग पावर इतनी ज्यादा नहीं होती, एक तो 40 टाइम्स या फिर 100 टाइम्स होती है। अ, लेकिन कंपाउंड माइक्रोस्कोप में बाकी cell ऑर्गेनेल्स जैसे माइटोकॉन्ड्रिया हो गए, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गए, गोल्जी बॉडीज हो गए, वो दिखाई नहीं देते, वो बहुत छोटे होते हैं। तो उनको देखने के लिए बहुत ज़्यादा मैग्नीफाइंग पावर होने वाली माइक्रोस्कोप चाहिए, जो एक इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप होती है ऐसी, तो उसके नीचे ही वो देखा जा सकता है। फिर है nucleus. Try this activity. Take a drop of water on a clean glass slide. Using an ice cream spoon gently scrape the inner surface of your cheek. देखिए क्या करना है, ग्लास स्लाइड पर मैंने दिखाई है आपको ग्लास स्लाइड पिछले चैप्टर में, पिछले videos में। तो ग्लास कांच की पट्टी होती है, एक स्वच्छ क्लीन ग्लास स्लाइड लेनी है, उस पर एक बूंद पानी डालना है, साफ पानी, और आइसक्रीम का जो चम्मच होता है उससे आपके गाल के भीतर, मुंह के अंदर गाल को एक थोड़ा सा स्क्रेप करना है, यानी उसको खरवड़, ख-, खरड़ने ज्याला म्हणतात, घा-, घिसना है उसे, और, अ, उसका जो लेयर निकल के आता है अंदर से, with a needle transfer a little material from spoon to the water drop on the slide and spread it evenly. जो भी मटेरियल आएगा चम्मच के ऊपर, उसे एक नीडल से छोटे से उस मटेरियल को केयरफुली वो ग्लास ड्रॉप में डालिए, ग्लास स्लाइड के, अ, वाटर ड्रॉप पे, और उसे ठीक से इवनली स्प्रेड कीजिए। Put a drop of methylene blue stain on the smear. वो जो फैलाया हुआ है उस पर मिथिलीन ब्लू नाम का एक स्टेन है, यानी कलर होता है ब्लू कलर का, उस पर डालना है। Put a cover slip and observe under microscope. उस पर कवर स्लिप यानी कांच की दूसरी कवर होता है वो डालना है और माइक्रोस्कोप के नीचे देखना है। Did you observe the cells with blue nucleus? तो आपको सेल्स दिखाई देंगे, उसमें ब्लू कलर का न्यूक्लियस दिखाई देगा। वो ब्लू कलर क्यों है? क्योंकि ये मिथिलीन, अ, जो है केमिकल, उसका ब्लू कलर उसने पकड़ लिया है न्यूक्लियस ने। The dark round spot seen under microscope while observing the onion peeling stained with iodine is the nucleus of the cell. Stain यानी स्टेन यानी कलर होता है। तो देखिए नॉर्मली जो सेल्स होते हैं वो ट्रांसपेरेंट होते हैं, तो वो उसके cell ऑर्गेनेल्स वगैरह दिखाई नहीं देते, ट्रांसपेरेंट होते हैं। तो उनको देखने के लिए उन्हें स्टेन करना पड़ता है, यानी कलर देना पड़ता है। तो आयोडीन भी एक कलर है, तो जब, आ, उसको ऐसा आयोडीन से कलर देंगे उसे, तो ऐसा वो कलर पकड़ के ऐसा दिखाई देगा। जो डार्केस्ट स्पॉट होगा सबसे बड़ा, वो होता है न्यूक्लियस। ये एक न्यूक्लियस है, ये एक न्यूक्लियस है वगैरह।
तो देखिए, uh, when observed under the electron microscope we can see nucleus covered by double layered membrane with small pores. अगर न्यूक्लियस को, न्यूक्लियस अगर कंपाउंड माइक्रोस्कोप के नीचे देखोगे तो बस एक डॉट जैसा दिखाई देगा, लेकिन अगर उसे इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के नीचे high power, high magnifying power microscope के नीचे देखोगे तो न्यूक्लियर, न्यूक्लियस है ये, ये केवल न्यूक्लियस है, ये cell के अंदर ये न्यूक्लियस नहीं है, ये पूरा न्यूक्लियस है। तो ऐसा दिखाई देगा उसका स्ट्रक्चर। तो क्या होगा, न्यूक्लियस जो है वो बाय लेयर्ड होगा, यानी उसके भी दो लेयर से कवर्ड हुआ होगा वो, ठीक है, double layered membrane with small pores, उस पर कुछ छेद होंगे छोटे छोटे, उन्हें कहते हैं न्यूक्लियर पोर्स, छेद होंगे मटेरियल एक्सचेंज के लिए। These pores allow the passage of material in and out of the nucleus. Nucleus को, न्यूक्लियस, अ, को, अ, बाहर से अंदर, अ, कुछ मटेरियल्स लेने के लिए और अंदर से बाहर मटेरियल्स भेजने के लिए इनके द्वारा ये गेट होते हैं, उनके द्वारा वो भेजे या, अ, लिए जाते हैं materials. Nucleus has one round nucleolus and a network of chromatin fibres. देखिए उसमें न्यूक्लियस के अंदर एक राउंड न्यूक्लियोलस होता है, देखिए ये और भी, अ, छोटा डॉट होता है, अ, उसे कहते हैं न्यूक्लियोलस, ठीक है। और क्रोमेटिन नेटवर्क होता है, क्रोमेटिन नेटवर्क यानी उसमें, अ, क्या कहते हैं, डीएनए वगैरह होते हैं। अ, chromatin fibres are thin thread like structures, वो, अ, धागों जैसा एक, अ, बहुत, अ, यानी घना झुंड होता है धागों का, वो उसमें डीएनए होता है वगैरह, जेनेटिक मटेरियल होता है। Which condense to form short thick chromosomes at the time of cell division. जब cell डिवाइड नहीं हो रही होती, नॉर्मल होती है, तब क्या होता है, वो एक पूरा घना फाइबर्स का नेटवर्क होता है, कैसे भी फैले हुए होते हैं वो नेटवर्क। लेकिन जब cell डिवाइड होने वाली होती है उससे पहले वो, अ, ठीक से अरेंज हो जाते हैं, शॉर्ट हो जाते हैं और थिक हो जाते हैं, उन्हें कहा जाता है chromosomes. Functional segments on chromosomes are called genes. तो, अ, क्रोमोसोम्स पर छोटे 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 रीजन्स होते हैं जो, अ, उस ऑर्गेनिज्म के कैरेक्टर को डिसाइड करते हैं, यानी, अ, हमारा नाक कैसा होगा, हमारी आँखें कैसी होगी, आँखों का कलर, नाक का कलर वगैरह, ये सब, अ, सॉरी नाक का कलर, बालों का कलर वगैरह। तो हमारे यहाँ तो सारे ब्लैक ही होते हैं, लेकिन वेस्टर्न कंट्रीज में कुछ रेड हेयर होते हैं, अ, क्या कहते हैं, गोल्डन हेयर्स होते हैं वगैरह। तो ये सारे जेनेटिक होते हैं, तो ये सब डिसाइड किया जाता है जीन्स में, ठीक है। क्रोमोसोम्स पर जीन्स होते हैं। फंक्शंस, इसके बारे में आपको, अ, नेक्स्ट, अ, कक्षाओं में है डिटेल में।
Functions of nucleus. First, it controls all metabolic activities of the cell and also the cell division. देखिए न्यूक्लियस जो होता है वो एक तरह से cell का ब्रेन होता है। जैसे हाँ, ब्रेन जो होता है हमारा वो पूरे बॉडी को कंट्रोल करता है, हमारे बॉडी के पूरे फंक्शन को कंट्रोल करता है, वैसे ही न्यूक्लियस जो है वो पूरे cell के फंक्शनिंग को कंट्रोल करता है, ठीक है। सभी एक्टिविटीज, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज यानी डाइजेशन, एनर्जी प्रोडक्शन वगैरह जो होता है उसे कहते हैं मेटाबॉलिक एक्टिविटीज। तो ये जो सारी एक्टिविटीज है वो न्यूक्लियस कंट्रोल करता है। और cell डिवीजन यानी न्यूक्लियस ये डिसाइड करता है कि कब हमारी cell डिवाइड करनी है, यानी एक के दो cell, दो cell के चार cell, ऐसे रिप्रोडक्शन के वगैरह। तो वो cell डिवीजन कब करना है ये न्यूक्लियस डिसाइड करता है। सेकेंड है it is involve in the transmission of hereditary characters from parents to offspring. Nucleus के अंदर क्रोमेटिन नेटवर्क होता है। क्रोमेटिन जो होते हैं, क्या कहते हैं उसे, क्रोमोसोम्स बनते हैं उससे, और क्रोमोसोम्स के ऊपर जीन्स होते हैं। और जीन्स का मैंने बताया आपको हेरिडेटरी कैरेक्टर्स यानी पेरेंट्स से बच्चों में, बच्चों से उनके बच्चों में, एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में जो ट्रांसफर किए जाते हैं कैरेक्टर्स, तो वो जो होते हैं वो न्यूक्लियस द्वारा, न्यूक्लियस के अंदर जो क्रोमेटिन होता है उसके द्वारा किए जाता है, ठीक है। Do you know due to loss of nucleus large quantity of hemoglobin can be accommodated in the RBC and thereby large amount of oxygen can be transported. देखिए जो आरबीसीज होते हैं, रेड ब्लड सेल्स, उनमें न्यूक्लियस नहीं होता, ठीक है। उसके कारण हीमोग्लोबिन बहुत ज़्यादा उसमें समा समा पाता है, एकोमोडेट कर पाता है। और हीमोग्लोबिन ज़्यादा होने के कारण क्या होता है, हीमोग्लोबिन का फंक्शन ये होता है कि ऑक्सीजन कैरी करना। आरबीसीज क्या करती है, जो लंग्स होते हैं वहां से आ, हम आ, हम नाक से ऑक्सीजन लेते हैं अंदर लंग्स के भीतर, और लंग्स में ब्लड के कांटेक्ट में आते हैं। ब्लड के कांटेक्ट में आने के बाद जो हमारे लंग्स में से ऑक्सीजन है वो आरबीसीज के भीतर हीमोग्लोबिन एब्सॉर्ब कर लेता है और वो दूसरे ऑर्गन्स की तरफ भेज देता है। तो हीमोग्लोबिन ज़्यादा समाने के लिए ता, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन का कैरी किया जा सके, उसके लिए आरबीसीज में न्यूक्लियस नहीं होते, ठीक है। अगर न्यूक्लियस ही ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई कर देगा तो हीमोग्लोबिन कम पड़ जाएगा, उसके कारण जो है ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी कम हो जाएगी, ठीक है। तो ऑक्सीजन कम पड़ सकता है हमें। Due to the loss of nucleus of sieve tubes of the plant phloem, they become hollow and thereby transportation of food becomes easy. देखिए जैसे हमारे बॉडी के अंदर ब्लड वेसल्स होते हैं यानी वेन्स होते हैं ना ब्लड कैरी करने के लिए पाइपलाइंस, वैसे ही प्लांट्स में सीव ट्यूब्स होते हैं, फ्लोएम। फ्लोएम यानी जाइलेम और फ्लोएम आपको पता होगा। जाइलेम जो होते हैं वो वाटर ट्रांसपोर्टिंग पाइपलाइंस होती है प्लांट के अंदर। एक स्थान से दूसरे स्थान पर वाटर ट्रांसपोर्ट करने के लिए जाइलम यूज किया जाता है। और फ्लोएम जो होते हैं वो फूड फूड को ट्रांसफर करने के लिए होते हैं। फूड ट्रांसफर करने वाली फूड ट्रांसपोर्टिंग जो पाइपलाइंस होते हैं उन्हें कहते हैं फ्लोएम। तो फ्लोएम के अंदर सीव ट्यूब्स होते हैं, सीव ट्यूब्स यानी ट्यूब्स जैसे होते हैं। तो सीव ट्यूब्स में भी न्यूक्लियस नहीं होता, उसके कारण वो ज्यादा मात्रा में फूड कैरी कर सकते हैं अपने भीतर से, ठीक है, वो हॉलो हो जाते हैं पूरे, उसके कारण वो ट्रांसपोर्टेशन इजी होता है। तो ये याद रखिए कि एनिमल्स में आरबीसीज में न्यूक्लियस नहीं होता और प्लांट्स में सीव ट्यूब्स में न्यूक्लियस नहीं होता, ठीक है। तो आ, इस वीडियो में यहीं तक दोस्तों। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भरपूर शेयर कीजिए। कुछ डाउट्स हो तो नीचे नीचे कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि जब भी मैं अपना नया वीडियो अपलोड करूँ तब आपको तुरंत पता चले। धन्यवाद मित्रों, आपका दिन शुभ जाए।